क्लास ये होती है हमारी, और आप लोगों को लर्निंग ऐप पे जो हमारी क्लास का टाइमिंग है वो आपको टेन पी एम दस बजे क्लास डेली जोड़ ले सकते हैं लर्निंग ऐप पे, जहां पे मैं अभी परसेंटेज पढ़ा रहा था टीसीएस पैटर्न पे न्यू टाइप के क्वेश्चन आप लोग मुझे फॉलो कर सकते हैं लर्निंग ऐप पे। अच्छा, फॉलो करने के लिए आपको क्या होगा, वीडियो के description में जाएंगे, वीडियो के description में आपको नीचे मेरी प्रोफाइल आईडी दी होगी, या आप लर्निंग ऐप पे जाके डाउनलोड करके maths by Nitin sir type कर सकते हैं। Maths बाय नितिन सर जब टाइप करेंगे बच्चों सभी लोग वहां पे जाके maths बाय नितिन सर, ठीक है, वहां पे मैं मिल जाऊंगा, आप मेरी प्रोफाइल सर्च कर सकते हैं। आते हैं अपने अगले पार्ट पे। आप लोग लर्निंग ऐप डाउनलोड कर लें। लर्निंग ऐप डाउनलोड करने के लिए आपको अपने प्ले स्टोर पे विजिट करना होगा। वहां पे यदि आपने अभी तक लर्निंग ऐप डाउनलोड नहीं किया Unacademy का, प्ले स्टोर पे विजिट करके वहां पे लर्निंग ऐप डाउनलोड कर सकते हैं। यदि आपने फर्स्ट टाइम डाउनलोड कर रहे हैं, पहली बार डाउनलोड कर रहे हैं, तो वहां पे फ्री क्लास देखने के लिए आपको एक कोड मांगेगा, उस कोड को आप ये यूज करना, वहां पे आपको जितनी भी फ्री क्लासेस हैं वो सारी की सारी आपको दिखना स्टार्ट हो जाएंगी। ठीक है बच्चों, ध्यान रखना है आपको, फ्री क्लास के लिए आप ये कोड यूज कर सकते हैं वहां पे Unacademy लर्निंग ऐप डाउनलोड करने के बाद। अब बात करते हैं आप लोगों को दूसरे पार्ट पे। जैसे मैंने ये बोला बच्चों कि हमारा प्लस क्लास का जो शेड्यूल है, प्लस क्लास का जो शेड्यूल है रात को आठ बजे होता है। आप लोग डेली ये पेड बच्चों के लिए होता है, जिसमें मैं दिसंबर मंथ में परसेंटेज पढ़ाऊंगा बेसिक टू हाई, पंद्रह दिसंबर से स्टार्ट हो रहा है। ठीक है, आप लोग इस बात को ध्यान रखना, प्लस क्लास लेने के लिए आपको क्या होगा, Subscription लेना होगा। Subscription आपको वन ईयर या टू ईयर का लेना, क्योंकि देखो भाई आपको मैं बताऊं, जैसे आप छह हजार का कोई बुक लेते हो, छह सात हजार की आपको बुक पड़ती है कि नहीं, मैनुअली आप कोई भी बुक लो तो भाई आपको आ, हर सब्जेक्ट की बुक लोगे तो छह से सात हजार की पड़ जाएगी। तो आपको देखो Unacademy कितना सस्ता है, सबसे चीप एंड बेस्ट। देखो यहाँ पे आपको छह हजार रुपए का जो ट्वेल्व मंथ का है, यदि आप फोर एट्टी रुपीज ज्यादा पे कर देते हैं तो बच्चों देखो आपको यहाँ पे ट्वेल्व मंथ की चीज ट्वेंटी फोर मंथ में कन्वर्ट हो जाएगी, बट आप जब रेफरल कोड ये यूज करते हैं। अब एक चीज यहाँ पे सबसे बड़ी चीज ये है कि आप देखो यहाँ पे आपको पीडीएफ मिलेगी, क्या क्या मिलेगी, पीडीएफ मिलेगी, डेली क्लास मिलेगी, हर सब्जेक्ट की सारे टीचरों की वीडियो देख सकते हो, हर टीचर की हर सब्जेक्ट से रिलेटेड। ठीक है, अच्छा आप सभी लोग फटाफट वीडियो भी शेयर कर दो, इसलिए आप लोग रेफरल कोड जो है ये यूज करना बिल्कुल मत भूले मेरे भाई। रेफरल कोड देखो तीन अक्षरों का नाम है भाई, कहीं से भी यूज कर देना, चाहे इधर से चाहे इधर से। ठीक है, मूव करते हैं। पहला क्वेश्चन आपका ये, इस क्वेश्चन को ट्राई करो क्या आएगा। वैसे मैं कॉन्सेप्ट भी आपको बताई दे रहा हूँ, क्वेश्चन ये दिख रहा है, आप लोग कॉन्सेप्ट बस देखो, एक फार्मूले से हम लोग पूरा पार्टनरशिप यहाँ पे डिस्कस करेंगे। पहला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे ये, आप लोग सभी लोग इस क्वेश्चन को ट्राई करो। थर्टी सेकंड मैं देता हूं बच्चों, थर्टी सेकंड आपके ये हैं, जल्दी से इसे ट्राई करो। थर्टी सेकंड है आपके पास, जल्दी से आप लोग ट्राई करो, इस क्वेश्चन का आंसर क्या आएगा, फटाफट ट्राई करो, जल्दी से बताओ बच्चों क्या आएगा आंसर। थर्टी सेकंड है आपके पास, फटाफट वीडियो भी शेयर करते जाओ अपने दोस्तों के साथ।
देखो बच्चों यहाँ पे जो क्वेश्चन है आप लोगों को, इस क्वेश्चन को हम लोग सॉल्व करते हैं और बताते हैं। यहाँ पे आंसर फाइव रेशियो फोर, भजन सभी लोग ट्राई करो, क्या आएगा आंसर बच्चों। खाजा ने बिल्कुल सही आंसर दिया। देखो आप लोगों को कोई, जैसे मान लेते हैं दो लोग इन्वेस्ट करने आते हैं, इसमें एक कॉन्सेप्ट होता है, उस कॉन्सेप्ट की बात करते हैं। Good afternoon, good afternoon, good afternoon, सभी लोग जिस ग्रुप में हो वीडियो को भाई मेरे जरूर शेयर करो, ठीक है। आपके दोस्त, मित्र, यार, पड़ोसी सभी को आ जाएं और सभी लोग पढ़ें और अपनी सफलता को निश्चित करें, सुनिश्चित करें, ठीक है। तो चलिए बात करते हैं। यहाँ पे बोला दो साझेदार A and B, two partners A and B start a business six business by investing five, fifty thousand, forty thousand respectively, what is the, ये बिजनेस सिक्स हटा देना बेटा, ये गलती से बाय मिस्टेक टाइप हो गया, ये हटा देना, ओके। अब यहाँ पे देखते हैं, देखो कई लोगों ने आंसर दिया, बिल्कुल सही आंसर दिया। देखो मैं आपको एक बात बताता हूँ बच्चों, यहाँ पे हम लोग जब क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं तो यहाँ पे एक ये आप लोगों को फार्मूला पता होना चाहिए। जैसे मैं बोलता हूँ कैपिटल, ध्यान से देखना, इसको मैं क्या लिखता हूँ, कैपिटल, सीपी का मतलब यहाँ पे कैपिटल है, इस टू टाइम बराबर क्या होता है, प्रॉफिट रेशियो होता है। ध्यान समझना, ये फार्मूला आप लोगों को पता होना चाहिए, profit ratio, capital is to time equal to profit ratio. जैसे मान लिया कि ए और बी दो बिजनेसमैन हैं जिन्होंने, देखो जब भी किसी दो चीजों का कंपेयर होता है, ध्यान समझना, कभी भी दो चीजों का कंपेयर होता है एक रेशियो फॉर्म में होता है, और रेशियो का मतलब क्या होता है, compare of two thing with same unit. मेरी बात समझ पा रहे हैं ना, compare of two thing with same unit. आप घोड़े और गधे का कभी कंपेयर नहीं कर सकते, आप घंटे और रुपए का कंपेयर नहीं कर सकते, या तो घंटे घंटे का करोगे या तो रुपए रुपए का करोगे, सेम यूनिट का ही हमेशा कंपेयर होता है। दूसरा एक कंपेयर और होता है, जैसे आपके खाने की क्षमता का कंपेयर किया जाए तो आप बताओ फ्यूचर की कि पास्ट की, हमेशा पास्ट की चीजों से प्रेजेंट की चीजों का कंपेयर होता है, और जो कंपेयरिंग होता है वो सेम यूनिट का होता है। समझ गए ना, रुपए और घंटे का कभी नहीं हो सकता, रुपए रुपए का होगा, घंटे घंटे का कंपेयर होगा। मेरी बात समझ में आ रही है ना बच्चों? बस इसी चीज को हम लोग यूज करते हैं। यहाँ पे कैपिटल ए एंड बी है और time is to profit ratio, मतलब यहाँ पे कह रहा है दो लोगों का, जैसे कैपिटल मैं एक एग्जांपल ले लेता हूँ कि चार सौ रुपया और ये तीन सौ रुपया इन्वेस्ट करते हैं, ठीक है, चार हजार या तीन हजार सॉरी। फिर यहाँ पे ये मान लेते हैं आठ महीने के लिए, छह महीने के लिए इन्वेस्ट करते हैं। तो देखो यहाँ पे यदि मैं इसको मल्टीप्लाई करके लिखूं, आठ चौको बत्तीस, ये बत्तीस हजार हो जाएगा कि नहीं, एट फोर जा थर्टी टू, बट मैं बोलूँ सिक्स थ्री जा कितना एटीन है, इसको बोल सकते हैं अठारह हजार बोल सकते हैं कि नहीं, तीन जीरो से तीन जीरो कैंसिल, इसे काट सकते हैं कितना, ये आ जाएगा देखो दो से कट रहे हैं ना, सोलह और नौ दिख रहा है कि नहीं, ये सोलह और नौ। तो देखो बेटा यहाँ पे हम चीजें जो समझेंगे, देखना अभी कॉन्सेप्ट में समझा रहा हूँ। यहाँ पे जो चीजें मैंने लिखी, तो यहाँ पे मैंने क्या बोला, ये कैपिटल है, ये टाइम है, जो ये सोलह और नौ ये कंपेयर आया दो यूनिट का, ये क्या है, प्रॉफिट रेशियो, ये फार्मूला निकल के आता है। भाई एक कंपनी में इसने चार हजार रुपए लगाए आठ महीने के लिए तो कुछ रिजल्ट आएगा प्रॉफिट। फिर वही बी है, तीन हजार रुपए लगाए किसी कंपनी में, या एक पर्सन ने एक कंपनी में इतना रुपया लगाया, बी कंपनी में इतना रुपया लगाया, छह महीने आठ महीने के लिए इनका प्रॉफिट रेशियो ये आ गया। क्लियर है? ये कॉन्सेप्ट का हम यूज करेंगे इस क्वेश्चन में। अब देखो बच्चों यहाँ पे क्वेश्चन क्या कहता है, इसी फार्मूले को हमें यूज करना है, ध्यान समझना आप सभी लोग। यहाँ पे हम इसको यूज करते हैं। अच्छा एक बात और समझो बच्चों, जैसे मैंने आपको बोला कि ए इस टू बी बराबर रिजल्ट है कि नहीं, जैसे मैंने बोला ए इस टू बी बराबर इसे क्या बोलते हैं, रिजल्ट। ए इस टू बी बराबर रिजल्ट है कि नहीं। अभी देखो यदि मैं इसको कांस्टेंट बोल दूं, यदि मैं इसको कांस्टेंट बोल दूं, यदि मैं इसको कांस्टेंट बोल दूं, तो देखो यदि मैं इसे फोर इस टू फाइव लिखता हूं, देखना ध्यान से, फोर इस टू फाइव बराबर ट्वेंटी होता है कि नहीं। यदि मैं इसे फाइव इस टू फोर बराबर ट्वेंटी, मैंने ऐसा क्यों लिखा, मैंने देखो जो रिजल्ट है इसको कांस्टेंट किया, ट्वेंटी और ट्वेंटी किया। देखो ये फोर फाइव है तो फाइव फोर है, एक दूसरे के इनवर्स हो गए कि नहीं बेटा। जब रिजल्ट कांस्टेंट होता है तो A inversely proportional to B के होता है कि नहीं, समझ गए। अच्छा जब आपका इन दोनों में कोई एक कांस्टेंट हो जाए, जैसे मैं आपको ये बात ये बोलूं कि देखो बेटा ध्यान से समझना, यदि मैं बोलता हूं ए इस टू बी बराबर रिजल्ट, आपको कॉन्सेप्ट क्लियर होना चाहिए। मैंने बोला कि फोर इस टू फाइव बराबर कितना होता है ट्वेंटी, जैसे मैंने लिखा फोर इस टू फाइव बराबर ट्वेंटी, ध्यान समझना, मैं एक इसको कांस्टेंट कर देता हूं, इसको क्या कर देता हूं, कांस्टेंट कर देता हूं। अभी आप लोग यहाँ पे समझोगे, जैसे मैंने इसको कांस्टेंट किया, फोर आ गया, तो देखो यहाँ पे यदि मैं फोर लिखूंगा तब यहाँ पे वैल्यू क्या आनी चाहिए, अभी देखना आप कि ये वैल्यू भी बीस आए, तो देखो इसे काटोगे ये कितनी बार जाएगा पांच, इसे काटोगे पांच, तो ये वैल्यू भी आपकी पांच आनी चाहिए। मतलब क्या है कि यदि इन दोनों में किसी एक को मैं कांस्टेंट करता हूं तो ये डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू रिजल्ट का आ जाता है। जैसे आप लोग F equal to M A पढ़ा होगा, पढ़ा है कि नहीं, जब फोर कांस्टेंट किया जाता है या P equal to M B linear momentum, जब मोमेंटम को हम कांस्टेंट करते थे मास और ये आपका ये एक तरीके से प्रोपोर्शनल ही तो लिखते थे हम लोग कि नहीं, बचपन में याद आया होगा बच्चों। तो इतना डीप में ना जाके सिर्फ इसी फार्मूले पे आते हैं जो कि आप लोग आ, समझ रहे होंगे इस चीज को। तो यहीं पे हम इस क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं। देखना ध्यान से, कह रहा दो साझेदार ए और बी साझेदारी व्यवसाय में क्रमशः शामिल होते हैं, जैसे टू पार्टनर्स हैं ए और बी। बेटा एक बात समझो, इन्होंने पचास हजार चालीस हजार रुपए लगाया तो ये कैपिटल इनका पचास हजार है और ये चालीस हजार है। मैंने फार्मूला बताया कि कैपिटल और टाइम इनका क्या है, एक वर्ष के अंत में उनका लाभ क्या होगा। देखो टाइम इसका भी बारह है, इसका भी बारह है। मैंने आपको एक कॉन्सेप्ट ये बताया कि यदि आपका इन दोनों में से कोई एक कांस्टेंट है तो सीपी किस पे डिपेंड करेगा, प्रॉफिट रेशियो पे डिपेंड करेगा कि नहीं, बोलो हाँ कि ना बच्चों, डिपेंड करेगा कि नहीं।
बेटा क्लासेस 12 बजे से स्टार्ट हुई थी, बट थोड़ा सा डिले टेक्निकल इशू था, ठीक है। ये बात समझ में आई कि नहीं? कैपिटल टाइम, भाई टाइम कांस्टेंट है, कैपिटल प्रॉफिट पे डिपेंड करेगा कि नहीं? तो मैं इसको डायरेक्ट देखो, टाइम तो बराबर है, काट दिया मैंने, इसको काटा जीरो जीरो आ गया, तो अब आपका जो प्रॉफिट आ गया पांच रेशियो चार, कौन सा ऑप्शन है आपका? Option A is right answer. बोलो हाँ कि ना, सभी को क्लियर हुआ? यहाँ पे कुछ लोग सिक्स रेशियो कितना लिख रहे हैं, यहाँ पे कुछ लोग लिख रहे हैं six ratio three, four ratio five. ध्यान समझना, कैपिटल यदि टाइम दोनों का क्या है, देखो लगाकर आरंभ करते हैं वर्ष के अंत में, क्वेश्चन ये है दोनों का समय कांस्टेंट है कि नहीं? यदि समय आपका फिक्स है तो कैपिटल डायरेक्ट प्रोपोर्शनल होगा प्रॉफिट रेशियो के। बिल्कुल आज ही से क्लास शुरू की है मेरे भाई, ठीक है। अगले क्वेश्चन पे आते हैं, ये बेटा समझ में आया कि नहीं? अगला क्वेश्चन आपका ये, जल्दी से इस क्वेश्चन को ट्राई करो, इस क्वेश्चन का आंसर क्या आएगा थर्टी सेकंड में देता हूं, फटाफट बताना बेटा आंसर क्या आएगा, ठीक है। फटाफट आपको बताना आंसर क्या आएगा। देखते हैं सबसे पहले कौन आंसर देता है, उसका नाम मैं लूंगा, उसको चॉकलेट मिलेगी। ट्राई करो, देखते हैं कौन देता है आंसर, सबसे पहले आंसर कौन देता है। और सभी लोग वीडियो शेयर करते जाओ बच्चों। हरे आप, टाइम आपका समाप्त हुआ। देखो यहाँ पे एक व्यवसाय, जिसे यहाँ पे क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं, कह रहा है कि I start a business with 25,000 after 4 year months B join him with one lakh twenty thousand. What will be the ratio of their profit at the end of the year? End of the year समझ रहे हो ना, वर्ष के अंत में, वर्ष के अंत में मतलब एक साल के अंत में। देखो बच्चों, ए हो गया, फिर ये बी हुआ। कैपिटल कितना लगाता है? पच्चीस हजार। मेरी बात समझ में आ रहा है कि नहीं? ये पच्चीस हजार, ये कैपिटल कितना लगाता है, आप समझ पा रहे हो कि नहीं बेटा? यदि मैं इसको लिखूं कितना कैपिटल है, ये पच्चीस हजार है, ये कितना है एक लाख बीस हजार, ठीक है। ये क्या हुआ, कैपिटल हुआ बच्चों, ये क्या हुआ, कैपिटल हुआ। फिर मैं क्या लिखूंगा, टाइम लिखूंगा। टाइम कितने साल के लिए, देखो ये पच्चीस हजार कितने महीने के लिए, पूरे, अच्छा बताओ चार महीने बाद कौन आया, ये four month, after four month B join, चार महीने के बाद कौन आया, बी आया। तो भाई ये पूरे एक साल के लिए रहा कि नहीं, तो बी चार महीने बाद आया, तो बिजनेस कितने महीने किया, आठ महीने किया कि नहीं, बोलो हाँ कि ना।
बेटा ये रेशियो पे निकाल सकते हो, अब नीचे प्रॉफिट रेशियो आता है, समझ गए मेरी बात को कि नहीं? तो आप प्रॉफिट रेशियो निकाल सकते हो बच्चों। यहाँ पे मैं इसे सॉल्व करता हूँ, देखो थ्री जीरो थ्री जीरो कैंसिल, और मैं इसे काटूं तो ये वैल्यू आप आराम से काट सकते हो बच्चों। देखो <clears throat> यहाँ पे आप लोगों को आ, कुछ ज्यादा दिमाग लगाने की जरूरत नहीं है, आप इसे कट करोगे, जैसे यहाँ पे मैंने इसको काटा ये पांच आ जाएगा, इसे काटा कितना पांच दूनी दस, पांच चौको बीस, ऐसे ही आएगा कि नहीं बोलो हाँ कि ना? ऐसे ही तो हम लोग करेंगे बेटा, समझ में आया कि नहीं बोलो हाँ कि ना? समझ में आया ना सबको? सबको समझ में आया कि नहीं? ये जो मैंने लिखा बिल्कुल समझ में आया कि नहीं बोलो हाँ कि ना बच्चों? ये समझ में आया कि नहीं बच्चों बोलो हाँ कि ना? यहाँ पे एक लाख बीस हजार है, यहाँ पे बीस हजार है, ये हटा देना, डबल डिजिट लिख गई है तो यहाँ पे इसे एक लाख बीस हजार करोगे, बीस हजार कर लेना, क्योंकि हिंदी में इंग्लिश में ज्यादा टाइप हो गया, इसे आप बीस हजार कर लेना बच्चों, ठीक है, क्योंकि दो डिजिट दे रखी है, एक बीस हजार है, एक लाख बीस हजार, तो बीस हजार ले लेना तभी ऑप्शन मैच करेगा। यहाँ पे आठ ले सकते हो, तो इसे हम आ, काट रहे थे यहाँ पे, तो ऐसे तीन जीरो तीन जीरो भी काट सकते हैं, कितना बीस हजार, एक जीरो और आ जाएगा, तीन जीरो तीन जीरो पचपन पच्चीस, पाँच चौको बीस, इसे काटेंगे बारह से आठ, चार तेई बारह, चार दूनी आठ, तीन पचे पंद्रह, चार दूनी आठ, पंद्रह रेशो आठ आपका उत्तर आ जाएगा ऑप्शन सी। समझ में आया कि नहीं? ऑप्शन सी। बेटा ध्यान समझना, यहाँ पे एक लाख बीस हजार ना करके इसे बीस हजार कर लेना, क्योंकि हिंदी में सही लिखा था, डिजिट है ऊपर नीचे हो जाती है, डिजिट चेंज होने से आपका आंसर चेंज हो जाता है, बात समझ गए ना? बट कॉन्सेप्ट यही रहेगा आपका, कॉन्सेप्ट आपका यही रहेगा। क्लियर है कि नहीं बोलो हाँ कि ना? मूव होते हैं अपने अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन वही सेम फार्मूला हम लोग यूज करेंगे बच्चों, और कुछ नहीं यूज करेंगे। अगला क्वेश्चन आपका ये, इस क्वेश्चन को ट्राई करो फटाफट सभी लोग, थर्टी सेकंड आपके ये है बच्चों। यहाँ पे सैटरडे संडे मेरी क्लास होती है बारह बजे इस चैनल पे, बाकी चैनल पे भी क्लास होती है, आप लोग वहां फॉलो कर सकते हैं मुझे। आप Unacademy लर्निंग ऐप पे फॉलो कर सकते हैं, वीडियो के description में जाएंगे वहां पे आपको फॉर्म मिल जाएगा, वहां पे आप जाके कर सकते हैं, ठीक है। अच्छा, आप सभी लोग वीडियो लाइक भी करते हैं, सब समझ में आ रहा है सर जी, आप पढ़ाओ, ओके बेटा शेयर भी कर दो। देखो आप इस क्वेश्चन को ओरल भी कर सकते हो, विदाउट पेन उठाए क्या क्वेश्चन ये सॉल्व हो सकता है? तो चलो इस क्वेश्चन को बेटा विदाउट पेन उठाए हम लोग सॉल्व कर सकते हैं, without pen, just think without ink, solve करो।
करेक्ट, व्यवसाय में ए इक्कीस हजार की पूंजी आरंभ करता है, बी व्यवसाय में छत्तीस हजार की पूंजी। After how many months did B join the profit distribution equal ratio. देखो बच्चों बहुत आराम से समझना, जैसे हमने कहा ए है बी है, कैपिटल लेके आया, टाइम ये होगा, देखो इस तरीके से नीचे क्या होता है प्रॉफिट, यही तो लिखते हो फार्मूला, हमने जो बताया था स्टार्टिंग में, हमने बोला कैपिटल कितना इक्कीस हजार, आपने इक्कीस हजार लिख लिया, इधर कितना लिखा छत्तीस हजार, आपने छत्तीस हजार लिख लिया। मेरी बात समझ में आई कि नहीं? बोलो हाँ कि ना बेटा, बताओ ये समझ में आया कि नहीं? छत्तीस हजार इक्कीस हजार छत्तीस हजार, बोलो बच्चों। इसे काटोगे तीन जीरो तीन जीरो, रेशियो में निकालोगे सात आ जाएगा तीन आ जाएगा। जो टाइम है आपका क्या है, टाइम आपका बोला है कि यदि लाभ शामिल हो बराबर अनुपात में बांटता है। देखो प्रॉफिट क्या है बराबर अनुपात में, प्रॉफिट एक रेशियो एक पे बांटता है। तो बच्चों देखो यहाँ पे एक रेशियो एक मतलब ये वैल्यू बराबर आनी चाहिए। मैंने आपको बोला था कि जब देखो ध्यान से समझना है बच्चों आप लोगों को, कि मैंने बोला था कि सीपी इस तरीके से capital is to time, capital को टाइम से मल्टीप्लाई करते हो प्रॉफिट रेशियो आता है। आप लोगों ने बचपन में पढ़ा होगा ये चीज, speed is to time equal to distance होता है कि नहीं। जब आपका डिस्टेंस कांस्टेंट कांस्टेंट होता है तो speed inversely proportional to time के होता है कि नहीं, पता है कि नहीं भाई। जब रिजल्ट कांस्टेंट होता है तो जो प्रोडक्ट होते हैं एक दूसरे के इनवर्स डिपेंड करते हैं, क्लियर है कि नहीं। तो बेटा बताओ यहाँ पे सात से तीन हुआ तो क्या ये वैल्यू तीन से सात नहीं हो जाएगी, उल्टा हो जाएगी कि नहीं, तीन से सात? बोलो हाँ कि ना, बोलो बेटे। या हम इससे सात से काट रहे थे तो एक बार ध्यान समझना, यहाँ पे ये बारह आएगा, इसे थोड़ा सा आ, मिटा लेना, ये बारह आएगा, ये कितना आ जाएगा, ये बारह आएगा, तीन सत्ते इक्कीस, बारह तेईस छत्तीस, ये बारह आएगा। तो आप इसे देख लेना थोड़ा सा, ये बारह आएगा, ठीक है। आपने कहा कि ये बारह आएगा, तीन सत्ते इक्कीस, बारह तेईस छत्तीस, तो बेटा ये उल्टा हो जाएगा एक तरीके से, बारह हो जाएगा या सात हो जाएगा, बारह सत्ते चौरासी, बारह सत्ते चौरासी, दोनों बराबर आ रहे हैं ना। कंसेप्ट आपका यही रहेगा। अब ये कह रहा है कि बी कितने महीने बाद इस व्यवसाय में शामिल हुआ, बी है कौन ये भाई देखो बी कितने महीने बाद, ए बारह महीने था, बी सात महीने तक रहा, कितने महीने बाद आया, बोलो बेटा कितने महीने बाद आया, बी सात महीने तक था, एक साल का पूरा बिजनेस था, तो पांच महीने बाद आया कि नहीं, बोलो हाँ कि ना। पांच महीने बाद ऑप्शन कौन सा, ए इज राइट आंसर, बोलो हाँ कि ना। पांच महीने बाद आया, option A is right answer. भाई बी कितने महीने बाद आया, ए तो पूरे महीने के लिए रहा, बोलो हाँ कि ना। बी कितने महीने बाद आया, आफ्टर फाइव मंथ, समझ में आया, बोलो हाँ कि ना बच्चों। बी कितने महीने बाद आया, आफ्टर फाइव मंथ। मेरी बात समझ में आ रही है कि नहीं, बोलो हाँ कि ना। आप सभी लोग कमेंट कर दो बच्चों। अगले क्वेश्चन पे मूव करते हैं। अगला क्वेश्चन ये, सभी लोग इस क्वेश्चन को ट्राई करो, इस क्वेश्चन का आंसर क्या आएगा।
सभी लोग ट्राई करो, इस क्वेश्चन का आंसर क्या आएगा बच्चों? थर्टी सेकेंड आपके पास ही है, ट्राई करो। हेलो हाय, सभी लोग ट्राई करें। आंसर नहीं आया बच्चों आप लोगों के। देखो यहाँ पे हम बात करते हैं कि श्रीकांत और विविध एक प्रकार, एक क्रमशः one lakh eighty five thousand, two lakh twenty five thousand निवेश के साथ कारोबार शुरू किया, उनके द्वारा अर्जित लाभ विविध का हिस्सा इतना है, तो उनके द्वारा अर्जित कुल लाभ क्या होगा? सभी लोग इस क्वेश्चन को ट्राई करें, क्या आएगा बच्चों? ठीक से दिख नहीं रहा, थोड़ा जूम कर देते हैं, अब दिख रहा है? ए है आंसर, यहाँ पे आंसर भी दे दिया तानू ने, तनु ने आंसर दे दिया। सभी लोग ट्राई करो बच्चों, क्या आएगा? देखो श्रीकांत और विविध ने क्रमशः एक लाख पचासी हजार, दो लाख पच्चीस हजार, तो श्रीकांत को हम ए मान लेते हैं, विविध को बी मान लेते हैं, कोई दिक्कत? यदि मैं श्रीकांत को ए मानूं, विविध को बी मानूं, कैपिटल कितना इन्वेस्ट कर रहे हैं, इनका जो कैपिटल है कितना इन्वेस्ट कर रहे हैं, one lakh eighty five thousand, फिर कितना two lakh twenty five thousand, तीन जीरो से तीन जीरो कैंसिल आउट हो रहे हैं, पांच से कट रहा होगा, देखो हाँ बिल्कुल कट रहा है, पांच ते पंद्रह, पांच सत्ते पैंतीस, पांच ते पंद्रह, सॉरी पचपन पच्चीस, पांच पच्चीस आएगा।
पांच तेई पंद्रह, सैंतीस ही आएगा, पांच सते पैंतीस और पांच चौको बीस, पचौम पच्चीस, सैंतीस और पैंतालीस आ रहा है, ठीक है। अब ये कह रहा है निवेश के साथ एक कारोबार शुरू किया, उनके द्वारा अर्जित लाभ। अब देखो टाइम इन लोगों का कांस्टेंट है, यदि टाइम वन वन है तो बेटा प्रॉफिट क्या होगा? भाई देखो टाइम यदि आपका वन वन है तो बेटा प्रॉफिट क्या होगा? बोलो जल्दी से, प्रॉफिट क्या होगा? प्रॉफिट की बात तो आप यही करोगे ना, सैंतीस और पैंतालीस, यही बोलोगे कि नहीं? बोलो हाँ कि ना। इन दोनों का मल्टीप्लाई करके सैंतीस पैंतालीस आप यही लिखोगे कि नहीं? बोलो हाँ कि ना बेटा। अच्छा एक बात बताओ, टोटल यदि निकालते हो तो टोटल कितना आ जाएगा? यदि टोटल निकालते हो सात पांच बारह, चार तीन सात एक आठ, बताओ कितना आ जाएगा? एटी टू आ जाएगा कि नहीं? अब देखो यहाँ पे एक चीज और समझनी, उनके द्वारा अर्जित लाभ विविध का हिस्सा, विविध क्या माना था? बी। बेटा यहाँ बताओ कौन सा, ये यूनिट है कि एग्जैक्ट वैल्यू है? सभी लोग कमेंट करो, ये सैंतीस और पैंतालीस यूनिट होता है कि एग्जैक्ट वैल्यू होता है? जल्दी से बताओ, यूनिट या एग्जैक्ट वैल्यू? बेटा ध्यान समझना, जो प्रॉफिट आता है वो यूनिट पे आता है। क्या आता है? यूनिट पे आता है। प्रॉफिट क्या आता है बच्चों? यूनिट पे आता है प्रॉफिट। इस चीज को आपको समझना होगा बच्चों, जो आपका ये नंबर आता है ये यूनिट पे आता है, क्योंकि दो चीजों का जब हम कंपेयर करते हैं तो वो एग्जैक्ट वैल्यू पे ना कि यूनिट पे आता है। यूनिट क्या होता है? चेंज होता रहता है। मेरी बात समझ पा रहे हैं कि नहीं? बोलो हाँ कि ना बच्चों, समझ पा रहे हैं ना? अब यहाँ पे हम लोग सॉल्व करते हैं, यहाँ पे कह रहा है पैंतालीस विविध, मतलब पैंतालीस यूनिट बराबर कितने रुपया के? नौ हजार के, नाइन थाउजेंड। अब आपको निकालना क्या है? कुल प्रॉफिट टोटल निकालना है, टोटल प्रॉफिट निकालना है। टोटल प्रॉफिट यदि निकालते हो तो सात पांच बारह और चार तीन सात, एटी टू की वैल्यू आपको निकालनी पड़ेगी। बोलो हाँ कि ना बच्चों, समझ पा रहे हो कि नहीं? एटी टू की वैल्यू आपको निकालनी पड़ेगी। तो आप एटी टू की वैल्यू आप लोग निकाल लेना यहाँ से। एक यूनिट बराबर निकालोगे कितना आ जाएगा? पैंतालीस दूनी नब्बे, तो इधर क्या लिखोगे? दो सौ, दो हजार दो सौ लिखोगे कि नहीं? बोलो हाँ कि ना। तो आपको कितने 82 यूनिट की वैल्यू निकालनी है। 82 यूनिट बराबर two hundred is to eighty two, multiply करोगे one six four double zero, आपका आंसर कौन सा? ऑप्शन बी। बोलो बेटा क्लियर है सबको? यहाँ पे अजय कुमार ने बिल्कुल सही आंसर दिया है, संदीप कुमार ने बिल्कुल सही आंसर दिया। बेटा आप लोग मेरी जो क्लास होती है ट्वेल्व पी एम पे होती है, कल भी आपकी ट्वेल्व पी एम पे होगी, आज भी ट्वेल्व पी एम पे है, तो आप सभी लोग रेगुलर क्लास लेना बिल्कुल मत भूलें। समझ में आ रहा है कि नहीं? बोलो हाँ कि ना। आप लोग रेगुलर क्लास जरूर लें। मेरी बात समझ में आ रही है ना बच्चों? अच्छा आप वीडियो भी शेयर करते जाएं। अगले क्वेश्चन पे आते हैं। अगला क्वेश्चन आपका ये, इसको ट्राई करो, क्या आएगा आंसर बच्चों? दिख रहा है ना आप लोगों को? दिख रहा होगा। टाइमर आपका ये है।
ट्राई करें। संदीप कुमार, आशुतोष कुमार, जल्दी से आंसर बताएं बच्चों। देखो थ्री इज करेक्ट आंसर. तानुना बीना मीना ने क्रमशः पैंतीस हजार पचपन हजार निवेश किया, एक बुटीक शुरू किया। भाई दो सहेली थी, आसपास में मकान लेके शिफ्ट हुई, दोनों ने बोला चलो कुछ कमाया जाए। कमाने के हिसाब से उन्होंने बुटीक का कार्यक्रम स्टार्ट किया। पहले ने पैंतीस हजार, दूसरे ने छप्पन हजार निवेश किया, एक बुटीक शुरू किया दोनों ने। हालांकि बाद में झगड़ा हो जाए वो बात अलग है। उनके द्वारा अर्जित लाभ, बीना का हिस्सा इतना है, तो कितना लाभ, ये लाभ है बेटा, कितना प्रॉफिट, ठीक है, कितना लाभ अर्जित हुआ था, तो कितना लाभ टोटल, कुल लाभ पूछ रहा है। यहाँ पे आपसे लाभ किसी का दिया नहीं तो इसका मतलब यहाँ पे आपसे कुल लाभ पूछ रहा है, ध्यान समझना, दोनों का हिस्सा पूछ रहा है, ठीक है। आशुतोष कुमार फोर्थ ऑप्शन, उदय, इंद्रा, यहाँ पे जितेंद्र सेकंड बोल रहे हैं। अच्छा आप सभी लोग वीडियो लाइक कर दो यार, इतने लोग देख रहे हो और लाइक तो यार बहुत कम है, तो क्या मजा नहीं आ रहा है क्या? बोलो बेटा। देखो आप लोगों को एक तरीके से मैं बताऊं कि जैसे मैं इस क्वेश्चन को यदि देखूं तो यहाँ पे आप लोगों को बहुत अच्छी सी चीज यह पता होनी चाहिए। देखो यहाँ पे तीन जीरो कट रहा है, ऐसे देखो तीन जीरो तीन जीरो कट रहा है, सत्तो अठी छप्पन और सात पना पैंतीस, आठ पाँच तेरह का मल्टीपल है क्या? तेरह का मल्टीपल ये है नहीं, तेरह का मल्टीपल ये है क्या? तीन नौ सत्ताईस, तो तेरह का मल्टीपल कौन कौन से यहाँ वैल्यू हो सकती है? तेरह का मल्टीपल केवल और केवल आपको ये ऑप्शन मिल रहा है, तो आप इसको डायरेक्ट टिक कर सकते हो। समझ में आया मैंने कैसे किया? क्योंकि टोटल आपका यही तो कैप टाइम दो, देखो टाइम जब दिया नहीं है तो कैपिटल डिपेंड करेगा टोटल प्रॉफिट पे कि नहीं। मैंने बताया था स्टार्टिंग में, बोलो बच्चों हाँ कि ना। भैया आपका जो कैपिटल है वो टोटल प्रॉफिट पे डिपेंड करेगा कि नहीं? Total capital, total profit, individual capital, individual profit. यदि टाइम आपका फिक्स है, बोलो हाँ कि ना, तो भाई मैंने इसको रेशियो पे कन्वर्ट किया, तीन जीरो तीन जीरो कट गया, आठ पांच तेरह, तेरह की वैल्यू बस तेरह का मल्टीपल चेक करना है। Option fourth is right answer, within a second question का सॉल्व कर सकते हो। बट चलो बेसिक पे आते हैं, बेसिक भी सिखा देते हैं बच्चों। मेरी बात को समझ पाए कि नहीं पहले बताओ हाँ कि ना? समझ गए हो तो अंगूठा दिखाओ बच्चों।
समझ पा रहे हो ना? यहां पे मैं बात ये करूं कि पैंतीस हजार है, आठ हजार है। देखो बच्चों इसको यदि मैंने बोला ए, ए बीना और मीना, पैंतीस हजार छप्पन हजार, इसका रेशियो निकालूंगा थ्री जीरो सात और आठ, आठ सात कितना आ जाएगा, पांच और आठ, सॉरी ये आ गया, ये कैपिटल हो गया, टाइम इनका कांस्टेंट है, प्रॉफिट वैल्यू किसकी दे रखी, यदि लाभ बीना का, बात समझना बेटा, बीना का लाभ यदि ये पांच और यही लाभ प्रॉफिट किसके बराबर है, पैंतालीस हजार के, एक वैल्यू किसके, नौ हजार के, आपसे एक यूनिट बराबर यही तो नौ हजार के आएगा कि नहीं, एक यूनिट बराबर नौ हजार के। एग्जाम में आपको टाइम बचाना है, आठ पांच तेरह यूनिट बराबर, तेरह नहीं एक सौ सत्रह, तीन जीरो, कौन सा ऑप्शन, ऑप्शन फोर्थ। मेरी बात समझ में आई कि नहीं, बोलो हाँ कि ना, समझ पाए ना बच्चों? अच्छा इस क्वेश्चन को ट्राई करो, इस क्वेश्चन का आंसर क्या आएगा बच्चों, ट्राई करो बच्चों, क्या आएगा आंसर। थर्टी सेकंड आपके पास है, जल्दी से ट्राई करो। देखो ये भी वही क्वेश्चन, रसिका निकिता चालीस हजार पचहत्तर हजार का निवेश किया पांच वर्ष के अंत में। देखो यहाँ टाइम दे रखा है, पांच वर्ष के अंत में उन्हें छियालीस हजार का कुल लाभ मिला, तो इस लाभ में रसिका का लाभ क्या था पांच वर्ष के अंत में। तो देखो इन दोनों का क्या कांस्टेंट है बेटा, इन दोनों का टाइम कांस्टेंट है ना, पांच साल के लिए ये भी था, देखो बेटा पांच साल के लिए ये भी था, पांच साल के लिए क्लियर है कि नहीं, बोलो हाँ कि ना। तब इस लाभांश में रसिका का पूछा, रसिका को यदि मैं वैल्यू निकालूंगा तो देखो आठ पंच चालीस और ये वैल्यू आपको रेशियो में निकलेगा, तो बेटा आपको ये वैल्यू किसमें आठ और पंद्रह मिलेगी। आठ का जो मल्टीपल आपको चेक करना पड़ेगा, आठ का मल्टीपल आपको देखना पड़ेगा कौन सा है, आठ का मल्टीपल केवल फोर्थ ऑप्शन आपको शायद दिख रहा होगा।
बोलो हाँ कि ना? केवल आठ का मल्टीपल ही तो चेक करना है, आठ का मल्टीपल केवल आपका फोर्थ ऑप्शन है। नहीं समझे? टाइम दोनों का कांस्टेंट है। देखो विद इन ए सेकंड कैसे सॉल्व करते हैं बस जब बेटा टाइम कांस्टेंट तीन जीरो तीन जीरो निकाला, आठ, देखो सीधी सी बात समझना, ये आठ आ जाएगा आठ पंच चालीस, ये आ जाएगा पंद्रह, पंद्रह बराबर आपका कितना है, सॉरी अब आठ पांच तेईस, तेईस यूनिट बराबर आपका है छियालीस हजार के, एक यूनिट बराबर दो हजार के, आठ यूनिट बराबर आपका सोलह हजार के। बोलो हाँ कि ना? कौन सा ऑप्शन? फोर्थ। मेरी बात समझ में आया कि नहीं बेटा? कैसे हमने ओरल किया ना, समझ पाए कि नहीं? अच्छा पसंद आया हो ट्रिक तो आप लोग लाइक जरूर कर देना, ठीक है मेरे भाई। भाई ठोको से। अगले क्वेश्चन पे आते हैं। मेरी बात समझ पा रहे हैं ना? समझ पा रहे हैं तो ऐसे अंगूठा दिखा दो भाई, ऐसे अंगूठा दिखा दो। यदि आप लोग नहीं समझ पाए तो बेसिक देख लो भाई, बेसिक मैं बता दिए दे रहा हूं, उसको भी समझ लो। हर किसी को मुझे सिखाना है, सबको योग्य बनाना है। देखो भाई यहाँ पे क्या लिखेंगे, चालीस हजार कैपिटल है, चालीस हजार मैं ऐसे लिख लेता हूं, मेरी बात समझ पाए। दूसरा पचहत्तर हजार हो जाएगा। यदि मैं तीन जीरो तीन जीरो काटू, ये कैपिटल हो गया, टाइम दोनों का पांच साल है, पांच साल है, टाइम कांस्टेंट है, प्रॉफिट इस तरीके से आ जाएगा। तो बच्चों यहाँ पे मैं इसे काटूंगा, देखो पांच आठ चालीस और पंद्रह पचास पचहत्तर तेईस, तो ये पूरा कट जाएगा। तो एक तरीके से प्रॉफिट रेशियो आठ और पंद्रह पे आएगा कि नहीं, बोलो बेटा। तो अब देखो टोटल यूनिट कितना है, तेईस। आप देखो तेईस यूनिट टोटल प्रॉफिट है। टोटल प्रॉफिट अंत में उन्हें पांच वर्ष के अंत में उन्हें कुल प्रॉफिट, कुल देखो शब्द यूज हुआ है टोटल प्रॉफिट, इंग्लिश में देख लेना, फोर्टी सिक्स हंड्रेड थाउजेंड है, वन यूनिट बराबर टू थाउजेंड। आपसे पूछा क्वेश्चन में क्या है, इस लाभांश में रसिका का लाभ कितना, रसिका को लाभ कितना हो रहा है, पहला आठ यूनिट, आठ यूनिट बराबर यदि निकालोगे तो बच्चों सोलह हजार आ जाएगा ना। तो ये बेसिक है आपका, समझ गए ना बच्चों। भाई वीडियो भी लाइक कर देना सभी लोग, इस क्वेश्चन को ट्राई करो, इस क्वेश्चन का आंसर क्या आएगा। अच्छा आप सभी लोग एक काम ये करो, Unacademy के लर्निंग ऐप पे फॉलो जरूर करो, सभी लोग जितने भी लोग हो मुझे Unacademy लर्निंग ऐप पे फॉलो जरूर करो, वहां पे जाके maths by Nitin sir search करना है, फॉलो कर लेना, ठीक है। बहुत मजेदार क्लास होगी आज शाम को दस बजे प्रॉफिट एंड लॉस की, ध्यान समझना, दस बजे प्रॉफिट एंड लॉस की आज मैं टेन पीएम पे आप लोगों को। अच्छा क्वेश्चन किस टाइप के होंगे आपको पता है, जो अभी आपका एसएससी करा रहा है, रेलवे जैसा करा रहा है, जैसे एग्जाम आ रहे हैं उस तरीके के क्वेश्चन डिस्कस करूंगा, ठीक है, हूबहू, मतलब कैलकुलेटिव क्वेश्चन जो आपके नहीं अभी एग्जाम जिस पैटर्न पे आपसे पूछा जा रहा है उसी पैटर्न पे हम लोग क्वेश्चन डिस्कस करेंगे। सो आप लोग इसको ट्राई करो, इस क्वेश्चन का आंसर क्या आएगा थर्टी सेकंड में देता हूं, ट्राई करो।
भाई देखो यार एक चीज तो गलत है यार, कम से कम लाइक तो कर दो यार वीडियो को, समझे कि नहीं? ठीक है। देखो अविनाश पच्चीस हजार निवेश करके एक व्यवसाय आरंभ किया, एक वर्ष बाद तीस हजार निवेश करके एक व्यवसाय में शामिल हो गए, वर्ष के आरंभ में दो वर्ष बाद। अब देखो यहाँ पे टाइम चेंज हो रहा है, टाइम वेरिएशन है कि नहीं बेटा, बोलो हाँ कि ना। देखो अविनाश, मैं यहाँ पे लिखता हूं अविनाश, अविनाश, फिर क्या है जितेंद्र, दूसरा क्या है जितेंद्र, जितेंद्र, ठीक है। ये कह रहा है कैपिटल किस तरीके से इन्वेस्ट कर रहे हैं, कैपिटल देखना बच्चों, ये कैपिटल जो इन्वेस्ट कर रहे हैं पच्चीस हजार निवेश करके व्यवसाय आरंभ किया, तो एक पच्चीस हजार निवेश कर रहा है, एक कितना कर रहा है तीस हजार, बोलो हाँ कि ना। ये कैपिटल कितना पच्चीस हजार, ये कैपिटल कितना तीस हजार, इसका रेशियो निकालोगे तो ये पांच, ये छह, इनका बेटा टाइम क्या है, टाइम क्या है, बोलो टाइम क्या है बच्चों, इनका टाइम देखोगे तो बच्चों टाइम क्या है, टाइम बोल रहा है कि एक वर्ष के अंत में तीस हजार, तो मतलब दो वर्ष है ना टोटल, तो ये दो वर्ष है और ये एक वर्ष के अंत में आए एक साल, तो इनका प्रॉफिट रेशियो क्या आएगा, तो पांच दूनी दस, छह कन्नम छह, तो इनका प्रॉफिट यही आएगा कि नहीं, ये प्रॉफिट लिखोगे ना बेटा, बोलो हाँ कि ना। अब क्वेश्चन दो वर्ष के बाद में आ, कुल लाभ ये है, तो अब एक बात बताओ, ये टोटल प्रॉफिट है आपको, अब आपसे पूछा जितेंद्र का लाभ क्या होगा, तो टोटल लाभ बेटा यहाँ पे कितना है, बोलो टोटल लाभ प्रॉफिट कितना है, सोलह यूनिट, सोलह यूनिट बराबर किसके है बेटा, सभी लोग देखो ये छियालीस हजार के है कि नहीं, सबको दिख रहा है कि नहीं, छियालीस हजार रुपए के। अब यहां से आपको निकालना किसका लाभ, जितेंद्र का बताना है, जितेंद्र का है कितना सिक्स यूनिट, सिक्स यूनिट बराबर कितना है सिक्स गुणे फोर्टी सिक्स थाउजेंड अपॉन सोलह, लिख सकते हैं कि नहीं, बोलो हाँ कि ना, लिख सकते हैं कि नहीं, बोलो बेटा।
लिख सकते हैं ना? सॉल्व कर लेना, आपको जो वैल्यू मिल जाए वो उत्तर आ जाएगा। आठ से काट देना, आठ पंच चालीस और आठ पंच चालीस, आठ छह अड़तालीस, आठ से कट जाएगा। यदि आप इसे काटेंगे तीन आ जाएगा और ये आठ आ जाएगा, आठ से वैल्यू कट जाएगी, ठीक है। सतवटी छप्पन, आठ पंचालीस से काटोगे ना आठ से, देखो आठ पंचालीस साठ, अब सतवटी छप्पन, फिर आठ पंच चालीस और दो जीरो गुणे तीन, तो इसे तीन पचे पंद्रह और इसे मल्टीप्लाई करोगे तो आपको ये वैल्यू मिल जाएगी। बोलो बोलो बेटा समझ में आया कि नहीं? सत्रह हजार दो सौ पच्चीस आपका उत्तर आ जाएगा। कितना? सत्रह हजार दो सौ पचास, जो कि ऑप्शन में है नहीं, तो नन ऑफ दीज आप टिक करोगे। बोलो हाँ कि ना बच्चों? तो आप नन ऑफ दीज टिक करोगे कि नहीं? बोलो बच्चों। सभी लोग अगले क्वेश्चन पे आते हैं। अगला क्वेश्चन ये, इस क्वेश्चन को ट्राई करो। इस क्वेश्चन का आंसर क्या आएगा बच्चों? फटाफट इसे ट्राई करो। इस क्वेश्चन का आंसर क्या आएगा? सभी लोग इस क्वेश्चन को ट्राई करो फटाफट। सभी को दिख रहा है बच्चों? दिख रहा होगा। सभी लोग ट्राई करें, क्या आएगा आंसर? कह रहा है चालीस हजार के पूंजी लगाकर रमेश एक व्यवसाय शुरू किया, उसने प्रत्येक वर्ष में दस हजार रुपए अतिरिक्त लगाया, दो वर्ष के बाद उसने इतने रुपए शामिल हो गया। ये आपका क्वेश्चन है, ठीक है। अच्छा, कल हम लोग यहाँ पे यहीं से क्वेश्चन डिस्कस करना स्टार्ट करेंगे। ये आपका होमवर्क क्वेश्चन है, ठीक है बच्चों, ये आपका होमवर्क क्वेश्चन है। हम लोग कल यहीं से क्वेश्चन करना स्टार्ट करेंगे। आप लोगों के लिए कुछ और क्वेश्चन लेके आए। कल आपकी क्लास थोड़ी लेट तक होगी। आज क्या हुआ था कि थोड़ा सा टेक्निकल इशू था, इसलिए हम लोग क्लास थोड़ा लेट स्टार्ट हुई। कल आप लोग ध्यान रखना बच्चों, ट्वेल्व पी एम पे ही क्लास स्टार्ट होगी। एक फार्मूले से भी हम लोग पूरा क्वेश्चन कॉन्सेप्ट डिस्कस करेंगे, प्रॉफिट रेशियो।
समझ पाए ना? Capital is to time equal to profit ratio. तो आज के लिए इतना ही, मिलते हैं अपने अगले सेशन में। Thank you so much, जय हिंद। आप सभी लोग ध्यान रखना, यदि आप लोग Subscription ले रहे हैं तो आप लोग ध्यान रखना एक साल दो साल का ही लेना, और रेफरल कोड आप लोग ये जरूर यूज करना बच्चों। कौन सा रेफरल कोड आप लोग ये जरूर यूज करना, ठीक है? नितिन रेफरल कोड जरूर यूज करना। Thank you so much. Start करना आप सभी लोग इस क्वेश्चन को ट्राई करो, इस क्वेश्चन का आंसर क्या आएगा सभी लोग। क्वेश्चन नंबर एट सभी लोग ट्राई करें। टाइमर आपका ये चालीस सेकंड आपको दे रहे हैं, ट्राई करें। सबको दिख रहा है ना क्वेश्चन बच्चों? एक बार ये बता दे क्वेश्चन दिख रहा है कि नहीं दिख रहा होगा? मैं हट जाता हूं। क्वेश्चन दिख रहा होगा बच्चों आप लोगों को दिख रहा है? तो आपका टाइम आउट होता है। तो चलो बच्चों आप लोगों को क्वेश्चन बता देते हैं, ये क्वेश्चन आप लोगों को दिख रहा होगा, ठीक है? सभी लोग ट्राई करो इस क्वेश्चन का भाई। कह रहा है mister Ramesh opened a workshop investing forty thousand, he invested additional amount of ten thousand every year. After two year his brother Suresh join him with the amount of eighty five thousand. देखो कितने साल के लिए रमेश रहता है। ये रमेश जो है, ये रमेश जो है तीन साल के लिए पैसा इन्वेस्ट करता है। पहले साल चालीस हजार, फिर दस हजार बढ़ाता चला जाता है। तो भाई देखो पहले साल यदि ये चालीस हजार करेगा तो चालीस हजार हमने लिख लिया पहले साल, दूसरे साल कितना आएगा दस हजार बढ़ाएगा, पचास हजार होगा कि नहीं, बोलो हाँ कि ना। फिर तीसरे साल साठ हजार करेगा कि नहीं, बोलो हाँ कि ना। बच्चों इतना क्लियर है कि नहीं? चालीस हजार सबको दिख रहा है ना, पचास हजार साठ हजार, बोलो चालीस पचास नब्बे और छह कितना हो जाता है साठ हजार, बोलो इतना क्लियर है कि नहीं, बोलो बच्चों। पहले महीने चालीस हजार, फिर दूसरे महीने पचास हजार, फिर साठ हजार। क्लियर हुआ कि नहीं?
अच्छा दो वर्ष बाद सुरेश पचासी हजार रुपए इन्वेस्ट के साथ उस राशि में शामिल हो गया। सुरेश कोई अतिरिक्त धन नहीं लगाया। व्यवसाय शुरू करने के चार वर्ष बाद, चार वर्ष बाद कुल इतने का लाभ हुआ। अच्छा अब एक बात बताओ बच्चों कि जैसे ये आपका हो गया साठ हजार, चार वर्ष के लिए आ रहा है तो चालीस पचास तीन साल हो गया तो एक साल और आएगा सत्तर हजार। चार साल की बात कर रहा है कि नहीं? बोलो हाँ कि ना भाई, चार साल की बात कर रहा है ना। पांच चार नौ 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 छह पंद्रह सात कितना हो गया बाईस, तो ये दो लाख बीस हजार हो गया कि नहीं? बोलो हाँ कि ना। ये पूरा अमाउंट किसने लगाया बेटा? इस सुरेश ने, रमेश ने लगाया ना। बोलो हाँ कि ना, बोलो हाँ कि ना। चार साल के लिए हर साल दस हजार बढ़ा रहा है, सत्तर हजार हुआ, ये पूरा इतना लगा रहा है। फिर कह रहा है दो वर्ष बाद भाई सुरेश पचासी हजार रुपए लगा के इन्वेस्ट कर देता तो पचासी हजार, देखो रमेश का ये हो गया सुरेश, जो सुरेश है पचासी हजार। अच्छा देखना एक साल दो साल तीन साल, तो देखो रमेश की जो आएगा, रमेश ध्यान समझना, रमेश कुल पूंजी चार साल में बाईस हजार लगा दिया, सुरेश क्या लगाएगा? देखना बच्चों जो मैं लिखना चाह रहा हूं, सुरेश कैपिटल कितना होगा पचासी हजार, कितने साल के लिए? दो साल बाद आया ना, जब दो साल बाद आया तो गुणे दो, जीरो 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 सत्रह, एक लाख सत्तर हजार होगा कि नहीं? मेरी बात को समझो, सुरेश आपका एक लाख सत्तर हजार हो गया और ये रमेश हुआ कि नहीं बच्चों? बोलो हाँ कि ना। ये रमेश हो गया, रमेश दो लाख बीस हजार, सुरेश एक लाख सत्तर हजार, इतना रुपया लगा के टाइम के साथ इन्वेस्ट किया। बेटा इनका रेशियो निकाल देंगे तो प्रॉफिट रेशियो आ जाएगा कि नहीं? बोलो हाँ कि ना। इनका रेशियो निकाल देंगे प्रॉफिट रेशियो आ जाएगा। तो मैं देखो रमेश, ये रमेश का लिख देता हूं, और रमेश और सुरेश से याद आया ना वो बचपन में आती थी चॉकलेट का एड, इसको निकालता हूं। देखो बेटा यदि मैं इसका रेशियो निकालूं तो देखो तीन चार जीरो चार जीरो कट जाएगा कि नहीं? बोलो हाँ कि ना। बाईस और सत्रह आ जाएगा। बोलो तो इनका जो प्रॉफिट रेशियो आएगा बच्चों बाईस और सत्रह लिख देंगे कि नहीं? इतना क्लियर हुआ तो सभी लोग बताओ हाँ क्लियर है। बाईस और सत्रह हो गया। अब ये कह रहा है वर्ष बाद, चार वर्ष बाद एक लाख पंचानवे हजार का लाभ हुआ, कुल लाभ में रमेश का हिस्सा। तो भाई टोटल लाभ है तो टोटल लाभ इसका यूनिट ऐड करोगे कि नहीं? सत्रह और बाईस कितना हो जाएगा जल्दी से बताओ बच्चों कितना आ जाएगा? सत्रह बाईस क्या आ जाएगा? उनतालीस आ जाएगा कि नहीं? उनतालीस यूनिट, उनतालीस यूनिट बराबर कितना है? एक लाख पंचानवे हजार। इसको काटोगे तेरह ते उनतालीस, तेरह का नाम तेरह, तो इसे काटोगे तेरह ते उनतालीस, तेरह का नाम तेरह और तेरह पच्चीस पैंसठ, तो ये कितना आ जाएगा? पंद्रह हजार। इसे काटो कितना? पांच हजार। पांच हजार आ गया कि नहीं? बोलो हाँ कि नहीं? एक जीरो और आएगा।
बोलो बच्चों क्लियर है? ये पांच हजार आ गया। अब आपसे पूछा कुल लाभ, तो कुल लाभ दोनों का पूछा तो दोनों का यूनिट है कितना बच्चों? यदि मैं देखूं सत्रह बाईस में किसका पूछा, सॉरी रमेश का हिस्सा पूछा, रमेश का है कितना बाईस, बाईस दूनी कितना लिखोगे, बाईस गुणे पांच सौ, पांच हजार, तो कितना आ जाएगा, पांच दूनी दस, पांच दूनी दस ग्यारह, जीरो, एक लाख दस हजार आपका उत्तर आ जाएगा। कौन सा option, option two is right answer. बोलो हाँ कि ना, एक लाख दस हजार आपका उत्तर आ जाएगा। बेटा क्लियर है कि नहीं? देखो मैंने यहाँ पे सबका देखो इसका पूरा टोटल अमाउंट साइन के साथ निकाला, ये आ गया और ये आ गया, इन दोनों का रेशियो निकाला, प्रॉफिट रेशियो आ गया तो बाईस सौ सत्रह। इनका कह रहा है कुल प्रॉफिट कितना है, एक लाख पंचानवे उनतालीस यूनिट बराबर इतना आपने निकाला रमेश का, तो बाईस यूनिट की वैल्यू आपको निकालनी थी। बोलो हाँ कि ना बच्चों, क्लियर हुआ कि नहीं? बोलो हाँ कि ना, समझ में आया ना बच्चों? तो समझ में आया हो तो वीडियो लाइक कर देना बच्चों, ठीक। बढ़ते हैं अपने अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन आपका ये, जल्दी से इस क्वेश्चन को ट्राई करो, इस क्वेश्चन का आंसर क्या आएगा आपको दिख रहा होगा बच्चों, ये टाइमर है आपका, ट्राई करें। What should be correct answer बच्चों, इसको ट्राई करो, क्या आएगा आंसर जल्दी से बताओ। A and B enter into partnership with their capital in the ratio of seven ratio nine at the end of eight month. I withdraw his capital if they receive the profit in the ratio eight ratio nine. Find the how many long B's capital was used. A B सात रेशियो अनुपात में अपनी पूंजी लगाकर एक साझे में व्यवसाय में व्यवसाय करते हैं। आठ महीने की समाप्ति पर ए व्यवसाय से अलग हो जाता है, मतलब ए आठ महीने तक रहता है। यदि मुनाफा उनका एट रेशियो नाइन अनुपात में, बताइए बी कितने महीने तक व्यवसाय में शामिल रहा। बहुत इजी, बहुत सिंपल सा क्वेश्चन है। देखो बच्चों, हम लोग इसको ऐसे लिखते हैं, हमने बताया था आपको कि जैसे लिखते हैं कैपिटल इज टू टाइम बराबर प्रॉफिट रेशियो क्या आता है कि नहीं, ये बताओ सब लोग। ये फार्मूला बताया था कि नहीं, हम इसी का यूज करेंगे। यहां पे ऐसे लिखेंगे कैपिटल, देखो बच्चों ध्यान समझना, ए और बी, मैं ए की वैल्यू लिखूंगा, फिर ये बी की वैल्यू लिखूंगा, ए बी।
यही लिखूंगा कि नहीं बोलो हाँ कि ना, यही लिखूंगा। आ रहा हूं भाई बस पांच मिनट, यही लिखूंगा कि नहीं बोलो बच्चों, लिखूंगा ना। तो देखो यहां पे हम इसका कैपिटल का अनुपात क्या है बेटा, सेवन रेशियो नाइन, बोलो हाँ कि ना, यही है। अब आपसे पूछा क्या, at the end of eight year, मतलब जो ए है वो आठ महीने तक था, तो ए का टाइम कितना है यहाँ पे, आठ महीने, बोलो हाँ कि ना, लिख दिया। अब यहाँ पे हमें पूछा ए आठ महीने की समाप्ति पर ए अलग हो जाता है, मेरे भाई ए तो आठ महीने तक रहा, बी का हमें पता नहीं, बी हमने एक्स लिख लिया, और हमने जो यहाँ पे प्रॉफिट रेशियो लिखेंगे बच्चों तो क्या लिखेंगे, प्रॉफिट रेशियो यहाँ पे आपको लिखा है, प्रॉफिट किस रेशियो में, आठ रेशियो नौ में, बोलो यही लिखेंगे कि नहीं, आठ से नौ लिख सकते हैं ना। अब देखो इन दोनों का मल्टीप्लाई इसके बराबर, इन दोनों का मल्टीप्लाई इसके बराबर, तो क्या मैं इसको इस तरीके से लिख सकता हूं, ये बताओ बरखुरदार। यहां पे मैं इसको इस तरीके से लिखूंगा, बोलो हाँ कि ना। जैसे मैं लिख सकता हूं सेवन इस टू एट बराबर एट के आएगा अपॉन या नाइन इस टू एक्स बराबर नौ क्या आएगा कि नहीं, बोलो भाई। देखो नौ से नौ कैंसिल, आठ से आठ कैंसिल, एक्स बराबर आपको सात मिल रहा है, आपका फाइनल उत्तर सात आ गया कि नहीं, बोलो हाँ कि नहीं। सभी को आया हो तो आप लोग लाइक कर देना, समझ में आया हो अच्छे से तो लाइक जरूर कर देना, बोलो बच्चों हाँ कि ना। बहुत इजी क्वेश्चन, मैंने आपको कैपिटल और प्रॉफिट का रेशियो निकाल दिया, सॉल्व हो गया, बोलो हाँ कि ना। आप लोगों को समझ में आया ना तो आप लोग वीडियो जरूर लाइक कर देना मेरे भाई। अच्छा आप लोग मुझे फॉलो भी कर सकते हैं Unacademy लर्निंग ऐप पे, वहां पे बहुत सारी ऐसी चीजें मैं आपको सिखाता रहता हूं। आप एक जादू सीखोगे, देखो जैसे मैं आपको बोलूं बच्चों, यहाँ पे देखो लोग एक चीज सिखा देते हैं आज। जैसे मैंने बोला कि आ, मैंने बोला बाईस को डिवाइड करना है वन जीरो वन से, बताओ जल्दी से आंसर क्या आएगा। बाईस को डिवाइड करना है वन जीरो वन से, मैं क्या लिखूंगा पॉइंट टू वन और फिर क्या लिखूंगा सेवन एट, यही आएगा, कैलकुलेटर से चेक कर लेना।
मैं डिवाइड करूं, अरे देखो बच्चों आप लोग समझो, मैं डिवाइड करूं तेरह बटे एक सौ एक, इसको डिवाइड करूंगा जीरो पॉइंट वन टू, अब फिर देखना मैं लिखूंगा एट सेवन, आप कैलकुलेटर से चेक कर लेना, यही आएगा आंसर। कैसे किया समझोगे, कैसे किया समझोगे, आप कैलकुलेटर से चेक करो। आप नंबर दो, वन जीरो वन की डिविजिबिलिटी मैं बता रहा हूं। जैसे मैंने बोला कि आ, मैं बोला अठारह divide by one zero one, इसको कैसे करोगे, तो इसको लिख सकते हो जीरो पॉइंट वन सेवन और क्या लिखोगे एट टू। बोलो समझ में आया कि नहीं? कैसे करते हैं देखो बेटा, हम कोई भी नंबर आपको दे रखा है, जैसे बाईस है, देखो बेटा कोई भी नंबर दे रखा है, हमेशा एक पॉइंट लगाते हैं जीरो पॉइंट, और ये बाईस दे रखा था तो इस बाईस में हम एक नंबर कम कर देंगे, क्या कर दिया इक्कीस, फिर इसको हम नौ बनाएंगे, सात दो नौ आठ एक नौ। जैसे तेरह था, तेरह में जीरो पॉइंट एक कम किया बारह, फिर मैंने इसको नौ बनाया, आठ एक नौ सात दो नौ, अठारह था एक कम किया सत्रह, मैंने नौ बनाया, आठ एक नौ सात दो नौ। इसी तरीके में बोलूं तेईस डिवाइड बाई वन जीरो वन, तो मैं क्या करूंगा जीरो पॉइंट, इसे एक कम करूंगा दो, अब इनका सम नौ बनाऊंगा, सात दो नौ सात दो नौ, ये आंसर। मेरी बात समझ पाए कि नहीं, समझ में आया कि नहीं बेटा, बोलो हाँ कि ना। समझ में आया हो तो वीडियो लाइक कर देना। अच्छा मैं बोलूं कि बेटा जैसे मैं बोलूं कि देखो यहाँ पे 79 डिवाइड बाई 101, जल्दी से बताओ क्या आएगा, कमेंट करके बताओ आंसर क्या आएगा, जल्दी से बताओ आंसर क्या आएगा। Zero point six nine three zero, six nine three sorry six eight three one, sorry seven eight तो टू वन आएगा। देखो इसे क्या लिखेंगे, इसे कम करो जीरो पॉइंट एक कम करो सेवन एट, अब सात दो नौ आठ एक नौ, ये आ जाएगा। दूसरे के लिए बेटा आप लोग फॉलो कर लो और चीजें हम सिखाते रहेंगे। सेवन एट टू वन, यहाँ पे Subhash Kumar very good, Anil two one आएगा, नाइन बनाना टू वन आएगा। बेटा आप लोग मुझे फॉलो कर लो Unacademy लर्निंग ऐप पे, बहुत सारी ऐसी चीजें सीखते रहोगे, ठीक है। चलो इस क्वेश्चन को ट्राई करो। अच्छा बहुत सारी ऐसी चीजें सिखाता रहता हूँ बीच बीच में, तो आप लोग उसके लिए तो भाई फॉलो करना पड़ेगा। भगवान भक्त के पास थोड़ो आते हैं, भक्त भगवान के पास जाता है यार। खैर छोड़ो, ट्राई करो इस क्वेश्चन का आंसर क्या आएगा। सोहेल दानिश।